Hello friends, welcome back to my channel. आज का इस वीडियो में बहुत ही खूबसूरत पफ स्लीव आप सभी के साथ शेयर करेंगे। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर गोल्डन कलर के हमने फैब्रिक लिए, इसके लंबाई है चौदह इंच, इसको चौड़ाई लिए फाइव पॉइंट फाइव इंच, नीचे की ओर हमने लाइनिंग के कपड़ा ली है और इसको ऊपर के साइड रखते हुए इसे थोड़ी सी मार्जिन छोड़ेंगे और इसको स्टिचिंग कर लेंगे। तो ऐसे ही सीधा इसको स्टिचिंग कर लेनी है, थोड़ी सी मार्जिन छोड़ेंगे, उसके बाद यहाँ पर स्टिचिंग कर लेंगे। तो सेम तरीका फॉलो करते हुए दूसरी साइड को भी ऐसे ही स्टिचिंग कर लेनी है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दोनों साइड हमने स्टिचिंग कर ली है। अब यहाँ पर धागा को कट करेंगे और इसको दूसरे साइड पलट लेनी है। तो दूसरे साइड पलट लेने के बाद इसको अच्छे से प्रेस करेंगे और दोनों साइड को अच्छे से बाहर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और इसको अच्छे से बिठाने के बाद यहाँ पर स्टिचिंग कर लेंगे। चारों साइड स्टिचिंग करते करके इसको पक्का कर लेनी है और इस जो पट्टी है वो लगभग रेडी हो चुकी है। तो देखिए फ्रेंड्स, ऐसे ही अच्छे से स्टिचिंग करेंगे चारों साइड और इसको अच्छे से पक्का कर लेनी है। तो फ्रेंड्स, अभी तक भी चैनल के सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल के सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन जरूर से प्रेस करना, जब भी हम नए नए वीडियो अपलोड करेंगे सबसे पहले मिले आपको। तो देखिए यहाँ पर चारों साइड इसके स्टिचिंग करने के बाद यहाँ पर हम लगाएंगे लेस। जो समोसा कटिंग लेस होता है वो लेस यहाँ पर यूज कर रही हूँ। तो देख ही सकते हैं यहाँ पर इस लेस को हम चलिए फटाफट से लगा के तैयार कर लेते हैं। तो दोनों साइड को लेस ऐसे ही लगा लेनी है। तो हमने यहाँ पर दोनों ही लेस यहाँ पर पहले लगा लेते हैं, उसके बाद यहाँ पर डिज़ाइन क्रिएट करेंगे, जो कि काफ़ी सिंपल में इस डिज़ाइन को हम क्रिएट करेंगे और बनने के बाद काफ़ी खूबसूरत ये डिज़ाइन लगने वाली है। तो देखिए एक साइड हमने इस लेस को लगा ली है, अब दूसरे साइड में भी इस लेस को लगा के तैयार कर लेते हैं। तो दोनों साइड इस लेस को हमने लगा ली है। यहाँ पर हम धागा और लेस दोनों ही कट करते हुए इसे अच्छे से फिनिशिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर नीचे के जो हमारा पट्टी है वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। अब ऊपर वाला हिस्सा को हम रेडी करेंगे। तो इसके लंबाई ली है सत्रह इंच, इसके चौड़ाई है एट पॉइंट फाइव इंच। अब यहाँ से हमें लेनी है फाइव इंच, अब यहाँ से लेंगे सेवन इंच। सेवन इंच पे एक छोटा सा मार्क लगाएंगे और हमारा जो sleeves है वो हमने पहले से कट करके रखे हैं। मिडिल पॉइंट पे भी एक छोटा सा मार्क लगानी है और मिडिल पॉइंट से छोटा छोटा प्लेटेस उठाते हुए इस प्लेटेस को डाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जहां तक हमारा कट लगी थी वहां तक ही इस प्लेटस को डाल लेते हैं। तो एक साइड हमने इस प्लेटस को डाल ली है। अब सेम तरीका फॉलो करते हुए दूसरे साइड को प्लेटस को भी हम यहाँ पर डालेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों साइड के हमारा जो प्लेटेस है वो लगभग यहाँ पर लग चुकी है और दोनों ही साइड को प्लेटेस को अच्छे से पकड़ते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। अब ऊपर के साइड से हम इस प्लेटेस को अच्छे से बिठाएँगे और इसको भी स्टिचिंग कर लेंगे। तो एक साइड हमने अब इस प्लेटेस को स्टिचिंग हो चुकी है और दूसरे साइड को भी अच्छे से बिठाना है और स्टिचिंग कर लेनी है। और ऊपर के जो हमारा एक्स्ट्रा धागा या फिर एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करके निकाल कर निकाल देंगे और नीचे के हमारा जो धागा है उसे भी हम कट करके निकाल देंगे। नीचे के जो हमारा पट्टी है उसको हम रखेंगे और अच्छे से पहले मेजरमेंट कर लेते हैं। जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट कर लेंगे। कट करने के बाद इसे वन साइड ऐसे ही फोल्ड करनी है और ऐसे ही ऊपर के साइड इसको रख देनी है। रखने के बाद इसको सीधा स्टिचिंग कर लेंगे। तो हमारा जो sleeves है वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। अब मिडिल में हम सिर्फ और सिर्फ थोड़ी सी डिजाइन यहाँ पर क्रिएट करेंगे। यहाँ पर देख ही सकते हो एक्स्ट्रा धागा वगैरह कट कर लेनी है और यहाँ पर हमने सबसे बड़ी वाली मोती यूज करेंगे। मोती यूज करने के लिए पहले हम यहाँ पर ड्रॉ कर लेते हैं। जो हमने मिडिल साइड से यहाँ पर लगाना स्टार्ट करेंगे तो देखिए यहाँ पर सबसे जो बड़ा वाला मोती है वही यहाँ पर लगाएंगे। तो ऐसे ही अच्छे से इसमें डबल करते हुए इसको सुविधा के मदद से अच्छे से स्टिचिंग करेंगे। उसके बाद अच्छे से सेट कर लेनी है। तो ऐसे ही चलिए फटाफट से इस मोती को अटैच कर लेते हैं और दिखाते हैं आप सभी को फाइनल लुक। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो के एक लाइक जरूर करना और चैनल के अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल के जरूर से सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन जरूर से प्रेस करना। जब भी हम नए नए वीडियो अपलोड करेंगे सबसे पहले मिले आप सभी को। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा मोती है वो ऑलमोस्ट लग चुकी है और दिखाते हैं इसके फाइनल लुक। तो फ्रेंड्स जब आप इस मोती के अटैच करेंगे वो नीचे के ओर देखते जाइएगा, इसको जो लाइन है वो टेढ़ा नहीं होना चाहिए। तो इसको चलिए फटाफट से यहाँ पर लगा के तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो मोती है वो ऑलमोस्ट लग चुकी है और नीचे के पीछे के ओर अच्छे से स्टिचिंग करते हुए इसे पक्का कर लेंगे। धागा यहाँ पर कट करेंगे और दिखाते ही इसके फाइनल लुक। तो देखिए फ्रेंड्स कितना काफ़ी कम समय पे इतना खूबसूरत सा sleeves बन के तैयार हो चुकी है। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो के लाइक जरूर करना, चैनल के अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल के सब्सक्राइब करना। तो देख ही सकते हैं इसके फाइनल लुक कितना खूबसूरत सा बन के तैयार हो चुकी है, सिर्फ और सिर्फ दो कलर के कॉम्बिनेशन।